सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर 13 class 8 का, जिसका नाम है जहाँ पहिया है। ये जो प्यारे बच्चों पूरा चैप्टर है, यानी जो पूरे चैप्टर नंबर 13 है, इसमें एक तरह से बताया गया किसके बारे में, साइकिल के बारे में। तो प्यारे बच्चों, जो साइकिल होती है वो हमारे लिए कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और साइकिल को सभी को यूज़ करने देना चाहिए, इसके बारे में इस चैप्टर में बताया गया। तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आप लोगों के लिए। ठीक, चलिए अब हम लोग इसे देखते हैं। देखिए, इस चैप्टर में हमें ये बताया गया है प्यारे बच्चों कि यहाँ पे जो स्त्रियाँ रहती हैं उन्हें घर से बाहर जाने की छूट नहीं रहती है और कभी कभार जब वो जाती भी हैं तो किसी काम के मकसद से। ठीक, अब जो किसी काम के मकसद से जाती हैं तो पहली बात उन्हें वेट बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। कहाँ कहाँ पे, जैसे मान लीजिए कोई स्त्री है, यदि अब उसे जाना है पानी लेने, तो पानी लेने के लिए पहले वो अपने मतलब कि उनका इंतज़ार करेगी जिनके साथ वे लोग जा सकें। जैसे कि मान लीजिए पहले अपनी सखियों का इंतज़ार करेगी कि कब वे आएँ, फिर उनके साथ वे चली जाएंगी, फिर जब वहाँ पे जाएंगी तब पानी लेकर के आएंगी। और एक और एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए कोई लड़की है, अब इसे यदि पढ़ने जाना है तब उसे अपने बस का इंतज़ार करना पड़ेगा। मतलब कि प्यारे बच्चों, यहाँ पे ये बताया गया है कि जो स्त्रियां हैं उन्हें स्वावलंब कैसे बनाए, यानी कि वे अपने पर निर्भर हों, ना कि किसी और पर। मतलब कि जब वे साइकिल चला लेंगी तब वे अपने पे डिपेंडेंट होंगी कि नहीं, हाँ डिपेंडेंट होंगी। तो यही बात बताई गई है यहाँ पे पुडुकोट्टई, जो कि तमिलनाडु का एक विलेज है और एक ज़िला, मतलब कि ज़िला है शायद से, हाँ ज़िला है। तब वहाँ पे किस प्रकार से स्त्रियाँ वृद्धि करती हैं इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो यही सब बताया गया है इस चैप्टर में। और यहाँ पे जितनी भी स्त्रियाँ हैं, यानी कि जितनी भी औरतें हैं, वो क्या हैं, पढ़ी लिखी हैं। तो यहाँ पे देखिए अब परेशानियाँ क्या-क्या उन्हें आती हैं। उन्हें पहली बात सभी पे निर्भर रहना पड़ता है किसी भी काम के लिए। दूसरी बात, जितनी भी स्त्रियाँ होती हैं, मान लीजिए यदि वो अपने घर का खर्चा चला रही हैं, यदि वे गरीब हैं, तो उन्हें घर का खर्चा चलाने के लिए मान लीजिए कोई स्त्री सब्जी बेच रही है तो उसे पैदल जाना पड़ेगा और दूर दूर तक जाना पड़ेगा, तो कितनी कठिनाई है सोचिए। तो और तीसरी बात प्यारे बच्चों, उनके लिए ये भी बहुत ही ज़्यादा कठिनाई है कि यदि वे स्कूल जाती हैं तो उन्हें बस का इंतज़ार करना पड़ता है। चौथी बात प्यारे बच्चों ये भी है कि उन्हें हर जगह जाना भी नहीं होता, जाना भी नहीं, जा भी नहीं पाती हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई स्त्री है, ठीक, अब आज उसे जाना है अपने आ, मतलब कि पास वाले उसके दोस्त के घर, क्या है, मान लीजिए कोई पार्टी वार्टी है, ठीक, अब वो अपने भैया का या फिर अपने पापा का इंतज़ार करेगी तब जाएगी ना। अब मान लीजिए उसके पापा ना खाली हों, उसके भैया ना खाली हों, तब क्या होगा, तो वो बेचारी नहीं जा पाएगी। तो इन्हीं सब परिस्थितियों को देख करके हमें यहाँ पे लेखक ये बताना चाहते हैं कि हमारे लिए साइकिल कितना इम्पॉर्टेंट है और वो स्त्रियों को स्वावलंब बनाती है। अब जैसे यहाँ पे उन्होंने एक और एग्जाम्पल दिया है, जैसे कि फातिमा नाम की एक औरत रहती है, उसे बार बार जाना पड़ता है पानी लेने बहुत दूर। तब जैसे ही वो मतलब कि जैसे ही उसने साइकिल चलाना सीखा तो साइकिल चलाने सीखने से उसकी मतलब कि जो मेहनत करनी थी वो बहुत कम हो गई है। क्यों कम हो गई है? क्योंकि उसे अब क्या करती थी, जब वो साइकिल चलाना सीख ली तो वो थोड़ी गरीब थी, ठीक। जब वो साइकिल चलाना सीख गई प्यारे बच्चों, तो फिर उसके बाद वो पड़ोस से जाती, साइकिल मांग लेती उधार में, और जब किराए का ले लेती, फिर उसके बाद लेके जाती, उससे पानी लेकर के आ जाती साइकिल से, तो कितना जल्दी आ जाती थी, ठीक। आप लोग समझ ही सकते होंगे। अब पैदल जाते जाते भी समय लगता है, तो पहली बात तो समय की बहुत ही अच्छी बचत होती है। किसकी मदद से? साइकिल की मदद से। और सभी लोग इन लोगों का विरोध भी करते थे कि औरतों को क्यों घर से बाहर निकलने दिया जा रहा है, कैसे, क्यों साइकिल चला रही, मतलब कि तरह तरह का विरोध करते थे। तो इन सभी लोगों का विरोध ये लोग करते हुए एक दिन पंद्रह सौ से भी ज़्यादा औरतें एक ग्राउंड में जुटी और वहाँ पे साइकिल चलाना शुरू की, क्योंकि साइकिल बहुत बेसिक नीड होती है और ये सभी को आना चाहिए, ठीक है ना। तो साइकिल चलाना हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कभी कभार जब ये लोग साइकिल से जाती थी तो उनके साथ साथ कुछ बच्चे भी होते थे, यानी कि जो साइकिल में रहती थी। अब जो स्त्रियां हैं जो सामान ढोती हैं साइकिल से, मान लीजिए कोई स्त्री है जो फल बेचने का काम करती है, तो वो अपने साइकिल के पीछे फल लाद लेगी और उसे लेके चली जाएगी, तो उसका काम आसान हुआ कि नहीं। अब मान लीजिए कोई स्त्री है, यदि उसे खेती करना है, खेती मान लीजिए अपने गाय के लिए यानी अपने कैटल के लिए उसे क्या करना है, कुछ अन्न लाना है, तो वो क्या करेगी, अपनी साइकिल के पीछे बांध देगी और लेके चली आएगी। तो कुल मिला जुला करके प्यारे बच्चों, जो साइकिल है वो स्त्रियों का काम बहुत आसान करती है और ये उनका बेसिक अधिकार है, उस उन्हें ये ज़रूर मिलना चाहिए, ठीक है। तो इसी वजह से प्यारे बच्चों, जो साइकिल होती है वो बहुत ही बेसिक नीड है और ये उन्हें ज़रूर मिलनी चाहिए। और इसी के साथ साथ यहाँ पे जितने भी लोग इन लोगों का विरोध करते थे, वो लोग तब उनका तब हक्का बक्का हो गया जब यहाँ पे पंद्रह सौ औरतें एक ग्राउंड में इकट्ठा हुई। तो समझ में आया? तो यही हमें बताना चाह रहे हैं लेखक कि आजकल हमारे समाज में कितनी बुराइयां हैं, स्त्रियों को आगे नहीं बढ़ना बढ़ने दिया जा रहा है, ठीक। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत मेहनत लगती है। सो मुझे उम्मीद अब तक आप लोग कर लिए होंगे, यदि नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ये बिल्कुल ही फ्री है, इसमें आपका कोई भी कॉस्ट लगने वाला नहीं है। दूसरी बात ये कि हमारे चैनल पर ऐसे ही बहुत सारे वीडियोज़ हैं, तो फटाफट से विजिट कीजिए और उन्हें चेक कीजिए। सो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।